डियर स्टूडेंट, आप सभी के Happy Study Commerce and English Guruji channel में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं क्रियात्मक प्रश्न की ओर आगे बढ़ेंगे। क्रियात्मक प्रश्न में हम पंजी प्रविष्टि को बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करेंगे। पिछले वीडियो में हमने उदाहरण के प्रश्नों को सॉल्व किया था, एक, दो और तीन को। आज हम क्रियात्मक प्रश्न क्रमांक एक, एक का ए, बी और सी, इन तीन प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है एक फर्म जिसके अ और ब साझी हैं के विघटन पर निम्नलिखित व्यवहारों के लिए आप क्या प्रविष्टियां करेंगे। अ ब दो साझेदार हैं और उनका फर्म का क्या हो रहा है, विघटन हो रहा है, और विघटन पर क्या प्रविष्टियां करेंगे, यह क्वेश्चन में दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए विघटन व्यय, विघटन व्यय कितना का दिया है, पाँच सौ रुपये का। विघटन व्यय पाँच सौ रुपये का। दूसरा है एक पुस्तक में अप्रविष्ट संपत्ति की वसूली राशि पच्चीस सौ रुपया। अप्रविष्ट मतलब हमने पुस्तक में लिखा नहीं है, पुस्तक मतलब हिसाब किताब की जो वही है उसमें हमने इस पुस्तक को, इस संपत्ति, सॉरी, इस संपत्ति को एंट्री नहीं किया है और उसके, उसको विक्रय करने से हमको पच्चीस सौ रुपये की प्राप्ति हुई। दो हज़ार रुपये का रहतिया जिसे वसूली खाते में अंतरित कर दिया गया है, अ के द्वारा ले लिया गया। ये रहतिया मतलब ये संपत्ति है और संपत्ति को अ के द्वारा क्या कर लिया गया है, ले लिया गया है। फिर चौथा लिखा है देखिए तीन हज़ार रुपये नगद लेनदारों को भुगतान में दिए गए। और वह पांचवा है वसूली खाते का लाभ चार हज़ार रुपया और वह में तीन अनुपात एक में वितरित किया गया। यह छत्तीसगढ़ दो हज़ार सात सेट ए और 2009 में सेट सी में आया हुआ है। ऐसे क्वेश्चन जो है तीन नंबर चार नंबर के प्रश्न बन करके परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इन ये क्वेश्चन बहुत आसान है, इसको बनाना आसान है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिए, जो चीज़ें सरल है उन चीज़ों को आप बार-बार प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आपको इसे परीक्षा में जो है अच्छे नंबर प्राप्त करने में मदद मिलेगी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहला जो है विघटन व्यय की राशि पाँच सौ रुपया। तो विघटन व्यय की राशि जो है, विघटन का व्यय मतलब जो भी विघटन होता है उसमें जो भी खर्च होते हैं संपत्तियों को बेचने के लिए, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, जो भी राशि होती है उस राशि का भुगतान करना पड़ता है। तो वसूली खाता के अंतर्गत आएगा। वसूली खाता के अंतर्गत, क्योंकि इसके पहले जो हमने दो तीन वीडियो और बनाए हैं उसमें विस्तार से बताया है, अगर आपको नहीं देखे हैं तो उसको जा करके देख लीजिए कि पंजी प्रविष्टि कैसे करना है। तो सबसे पहला जो पंजी प्रविष्टि होगा वो होगा वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से, क्योंकि वसूली व्यय का भुगतान मतलब वसूली व्यय मतलब विघटन व्यय का भुगतान, ठीक है। तो वसूली खाता विकलन व रोकड़ खाता से पाँच सौ रुपये, पाँच सौ, यहाँ पर भी पाँच सौ लिखा है देखिए, तो पाँच सौ हमने लिख दिया। दूसरा, एक पुस्तक में अप्रविष्ट संपत्ति को वसूली खाता वसूली राशि पच्चीस रुपया। तो यहाँ पर रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, क्योंकि उस संपत्ति को बेचने से हमको राशि मिली। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है कि संपत्ति को हमने वसूली खाता में डाला है, उसका भी पंजी प्रविष्टि ठीक इसी प्रकार से होता है, जिसका प्रविष्टि हुआ है उसका, और जिसका प्रविष्टि नहीं हुआ है उसका भी पंजी प्रविष्टि इसी प्रकार से होगा। तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से अप्रविष्ट संपत्ति से वसूली, ठीक है। और जो संपत्ति फर्म में है उसके भी वसूली से जो राशि आती है उसको भी हम इसी प्रकार से लिखते हैं, रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, ठीक। तीसरा में लिखा है कि तीन हज़ार दो हज़ार रुपये का हत्या जिसे वसूली खाते के अंतर्गत अंतरित कर दिया गया है, आ के द्वारा ले लिया गया। आ ने ले लिया तो आ का पूंजी खाता, आ का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से आ के द्वारा रहतिया लेने पर, ठीक है। चौथा जो पूंजी प्रविष्टि होगा वो है तीन हज़ार रुपये नगद व्यवहारों को भुगतान में दिए, तो तीन हज़ार नगद व्यवहारों को भुगतान में दिए, तो यहाँ पर देखिए वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से लेनदारों का भुगतान करने पर। क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि जितने भी संपत्तियाँ और दायित्व है उसको हमने वसूली खाता में पहले ही डाल दिया है, तो वसूली खाते के अंतर्गत ही हम जितने भी व्यय है उसका भुगतान करेंगे, तो लिखेंगे वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से। अब यहाँ पर क्या लिखा है, पाँचवें नंबर के वसूली खाते का लाभ चार हज़ार रुपये और ब में तीन अनुपात एक में वितरित किया। चार हज़ार को तीन अनुपात एक में वितरित करने पर तो यहाँ पर लिख देंगे वसूली खाता विकलन आ के पूंजी खाता से और ब के पूंजी खाता से। यहाँ पर लाभ है इसलिए अ का पूंजी खाता क्रेडिट और ब का पूंजी खाता क्रेडिट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर वसूली खाता विकलन अ के पूंजी खाता से ब के पूंजी खाता से, जब लाभ होता है तो साझेदारों का पूंजी खाता क्रेडिट में आता है और जब हानि होती है तो साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट में जाता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना है आपको। और देखिए चार हज़ार को हम अगर वितरण करेंगे तो ये देखिए चार हज़ार को तीन अनुपात एक में और ब ने तो अ का तीन और ब का एक, तो इसको हम अगर निकालेंगे तो लाभ जो है चार हज़ार, चार हज़ार गुणित तीन बटे चार, क्योंकि तीन और एक चार, चार भाग में से तीन भाग अ का, तो तीन भाग निकाल लिए तीन हज़ार, ब का चार हज़ार गुणित एक बटे चार बराबर कितना आ गया एक हज़ार। तो ये पूंजी प्रविष्टि इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। इस प्रकार से आप एंट्री कर लीजिए पहला क्वेश्चन का, जो कि 2007 और 2009 में आया हुआ प्रश्न है, और ऐसे प्रश्न जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं तीन नंबर चार नंबर में। आगे चलते हैं और बनाते हैं इसी का जो बी नंबर का है। ये देखिए बी में क्या लिखा है, एक्स और वाई एक फर्म में साझेदार हैं, फर्म के विघटन पर निम्नलिखित व्यवहारों के लिए पूंजी प्रविष्टियां कीजिए। पहला लिखा है कि एक अप्रविष्ट संपत्ति की वसूली राशि आठ हज़ार रुपये है। तो यहाँ पर भी हम पूंजी प्रविष्टि क्या करेंगे, जैसे हमने पहले बताया कि रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, क्योंकि पैसा मिल रहा है इससे वसूली होगी, संपत्ति को विक्रय करेंगे जो राशि आएगी इसलिए रोकड़ आया, इसलिए रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से। देन लेनदारों को तीन हज़ार रुपये नकद चुकाए तो तीन हज़ार रुपये नकद चुकाए तो वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से ये होगा, ठीक है। उसके बाद स्कंद जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है दो हज़ार रुपये में बेचा गया, तो यहाँ पर दो हज़ार में बेचा गया है तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, क्योंकि स्कंद को हमने वसूली खाते में डाल दिया, ठीक है। विनियोग से दस हज़ार रुपये वसूल हुए तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, विघटन व्यय तो विघटन व्यय का है तो वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से, वसूली खाते के लाभ को तो यहाँ पर भी वही होगा, ठीक है। जो वसूली खाता विकलन एक्स के पूंजी खाता से वाई के पूंजी खाता से, इसको कैसे बनाना है ये देखिए, बहुत आसान है इन चीज़ों को पूंजी प्रविष्टि करना। एक एक करके हम बारी बारी से समझते जाएंगे इन चीज़ों को पूंजी प्रविष्टि किस प्रकार से करना है।
तो पहला नंबर का जो है वो है एक अप्रविष्ट संपत्ति की वसूली राशि, संपत्ति की वसूली राशि आठ हज़ार मतलब मिला तो हम लिख देंगे रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से अप्रविष्ट संपत्ति की वसूली राशि आठ हज़ार आठ हज़ार, ठीक है। दूसरा में लिखा है कि लेनदारों को तीन हज़ार रुपये का नकद भुगतान, तो यहाँ पर वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से लेनदारों को तीन हज़ार रुपये नकद चुकाए, ठीक, वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से। क्यों ऐसा लिखते हैं? क्योंकि इन लेनदारों को हम वसूली खाता के अंतर्गत डाल दिए रहते हैं, इसीलिए हम वसूली खाता विकलन लेनदारों सॉरी रोकड़ खाता से लिखते हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या लिखा है, स्कंद जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है दो हज़ार रुपये में बेचा गया, तो हम यहाँ पर भी क्या है वसूली खाते के अंतर्गत उसको डाले हैं, तो जो भी राशि आएगा वो वसूली खाते से आएगा, तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, रोकड़ खाता विकलन किससे, वसूली खाता से स्कंद के विक्रय से प्राप्त राशि दो हज़ार दो हज़ार, ठीक है। उसके बाद है विनियोगों से दस हज़ार रुपये वसूल हुए, तो यहाँ पर लिख देंगे रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से विनियोगों से वसूली दस, रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता, जैसे यहाँ पर पंजी प्रविष्टि हुआ स्कंद से विक्रय से मिला, वैसे ही रोकड़ विनियोगों से मिला, मतलब विनियोगों से मिला, तो हम लिख देंगे रोकड़ खाता विलंग विकलन वसूली खाता से, ठीक है, दस हज़ार दस हज़ार हो गया। अब पांचवा नंबर में देखिए, पांचवा पॉइंट क्या बोल रहा है, विघटन व्यय के चुकाए आठ सौ रुपया, तो हम यहाँ पर लिख देंगे वसूल वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से, क्योंकि भुगतान करेंगे विघटन व्यय का तो हम रोकड़ खाता से करेंगे, किसमें, वसूली खाता में, वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से। अब छठवां जो है पॉइंट लिखा है कि वसूली खाते के लाभ छः हज़ार रुपये एक्स और वाई तीन अनुपात एक में वितरित, तो हम यहाँ पर लिख दिए वसूली खाता विकलन एक्स के पूंजी खाता से और वाई के पूंजी खाता से लाभ का साझेदारों के पूंजी खाते में वितरण, तो लाभ है छः हज़ार छः हज़ार और वितरण करेंगे एक्स और वाई को तीन अनुपात एक में, मतलब छः हज़ार का तीन बटे चार भाग जो है एक्स का पैंतालीस सौ और छः हज़ार का एक बटे चार भाग पंद्रह सौ रुपये, ये वाई का हो गया, ठीक। तो एक्स और वाई का हमने यहाँ पे निकाल लिया, तो इस प्रकार से आपको बनाना है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक का सी को, इसमें क्या लिखा है, तो एक फर्म के विघटन पर निम्नलिखित सूचनाओं से पंजी प्रविष्टियाँ कीजिए। पंजी प्रविष्टि करने के लिए बोल रहा है, यहाँ पर एक अपलिखित व संपत्ति से वसूल हुआ पंद्रह सौ रुपये, तो यहाँ पर भी पंजी प्रविष्टि वही होगा, रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से, वसूली व्यय के एक हज़ार चुकाए तो हम लिखेंगे वसूली व्यय का वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से, देनदार जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित कर दिया किया जा चुका है अड़तालीस हज़ार रुपये वसूल हुए, वसूल मतलब अड़तालीस हज़ार रुपये मिला, तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से इकहत्तर सौ रुपये मूल्य का रहतिया जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है को एक साझेदार बी ने, एक साझेदार बी ने पाँच हज़ार रुपये में लिया, तो बी का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से और लेनदार जिसे वसूली खाते में स्थानांतरण स्थानांतरित किया जा चुका है तीस हज़ार रुपये का भुगतान किया गया, तो यहाँ पर वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से, क्यों भुगतान किया इसलिए रोकड़ खाता से, वसूली खाते का लाभ बारह हज़ार रुपये बी और डी में सात अनुपात पाँच में अनुपात में बांटा गया, तो वसूली खाता विकलन बी के पूंजी खाता से डी के पूंजी खाता से, इस प्रकार से पूंजी प्रविष्टि होगी। और इसको हम इसमें देख लेते हैं।
तो सबसे पहले हमको लिखना क्या है, पहला जो टॉप पॉइंट है उसके हिसाब से एक अपलिखित संपत्ति से वसूल हुआ पंद्रह सौ, मतलब रोकड़ आया तो रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से अपलिखित संपत्ति से वसूली पंद्रह सौ रुपये का, ठीक है। दूसरा में लिखा है कि वसूली व्यय के एक हज़ार रुपये चुकाए, तो हम लिख देंगे वसूली व्यय खाता विकलन रोकड़ खाता, किससे चुकाएंगे, रोकड़ से, इसलिए रोकड़ खाता से। तो वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता, या वसूली व्यय ना लिख करके आप ऐसा लिख सकते हैं वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से होगा, ठीक है, एक हज़ार रुपये। फिर उसके बाद तीसरा है देनदार जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है अड़तालीस हज़ार वसूल किए, वसूल किया मतलब पैसा आया देनदार से, तो यहाँ पर हम लिखेंगे रोकड़ खाता विकलन वसूली खाता से देनदार से वसूल राशि, ठीक। और उसके बाद है चौथा नंबर में इकहत्तर सौ रुपये का रहतिया है जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है, जो को सॉरी को एक साझेदार बी ने पाँच हज़ार रुपये में लिया है, तो पाँच हज़ार में बी ने लिया है तो बी का पूंजी खाता, यहाँ पर देखिए बी का पूंजी खाता विकलन वसूली खाता से, क्योंकि बी ने लिया है इसलिए रहतिया को साझेदार द्वारा लेने पर हो गया राशि जितना में लिया है उसको पाँच हज़ार में। और उसके बाद है लेनदार जिसे वसूली खाते में स्थानांतरित किया जा चुका है तीस हज़ार रुपये का भुगतान किया गया, तो तीस हज़ार का लेनदार का भुगतान तो वसूली खाता विकलन रोकड़ खाता से लेनदार का भुगतान करने पर तीस हज़ार, ये देखिए। फिर उसके बाद लिखा है लेनदार जिसे वसूली खाते में सॉरी वसूली खाते का लाभ बारह हज़ार रुपये बी और डी में सात अनुपात पाँच में बांटा गया, तो हम यहाँ पर लिख देंगे वसूली खाता विकलन बी के पूंजी खाता से और डी के पूंजी खाता से वसूली खाते के लाभ का वितरण, तो बारह हज़ार का वितरण करेंगे पाँच सात अनुपात पाँच में जैसा प्रश्न में दिया है, तो वसूली खाते का लाभ है बारह हज़ार, वितरण करेंगे बी अनुपात डी को सात अनुपात पाँच, मतलब बी को सात भाग डी को पाँच भाग, टोटल भाग है सात और पाँच बारह, बारह भाग में से सात भाग, तो यहाँ पे देखिए बी का बारह हज़ार गुणित सात बटे बारह, क्योंकि बारह भाग में से सात भाग, तो सात हज़ार आ गया। उसी प्रकार डी का निकालेंगे पाँच भाग, तो यहाँ पर आ गया पाँच हज़ार, सात और पाँच बारह। ये देखिए यहाँ पर हमने इस प्रकार से किया, तो इस प्रकार से ये बनेगा क्वेश्चन नंबर जो एक का सी है। तो इसी प्रकार से आपको भी बनाना है, पहला, दूसरा और तीसरा। बहुत ही आसान है और ये परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों में से एक है, क्योंकि लगातार ये प्रश्न जो है परीक्षा में पूछे गए हैं। उदाहरण के प्रश्न भी इस प्रकार के आते हैं और क्रियात्मक प्रश्न भी इस प्रकार से परीक्षा में पूछे जाते हैं। ये जो है 2020 में आया हुआ प्रश्न है, से सी जो है 2020 में आया था ये, इसको याद रखिएगा 2020 में आया था ए बी सी में। यहाँ पर हमने ये लिखा भी है कि 2020 में ए बी सी तीनों सेट में आया हुआ था। ये प्रश्न भी, ये इसके पहले जो बी वाला जो प्रश्न बताया वो भी 2020 में आया था, ठीक है। और ये 2007 और 9 में आया था ए बी सी, मतलब तीनों जो क्वेश्चन है एक दो और तीन, इसमें का मतलब पहला का ए बी और सी तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इन तीनों क्वेश्चन को आप अच्छे से पंजी प्रविष्टि को ध्यान में रख करके आपको पंजी प्रविष्टि करना है। कुछ नहीं है, केवल संपत्ति, संपत्तियों के विक्रय से वस्तु राशि प्राप्त होगी और दायित्वों का भुगतान करना होता है।
तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रख करके पंजी प्रविष्टि करना है। पंजी प्रविष्टि करना बहुत आसान है, जैसे कि अभी अभी वीडियो में हमने समझा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।